नमस्कार दोस्तों, उम्मीद करते हैं कि आप सब लोग स्वस्थ होंगे। आपका प्रिय मित्र के पी गौतम फिर से हाजिर है एक नई औषधीय जानकारी के साथ। आज हम बात करेंगे एक ऐसी औषधि के बारे में जिसका उपयोग सांस रोग में सबसे ज़्यादा किया जाता है और इसके प्रभाव चमत्कार दिखाने वाले होते हैं। तो मैं बात कर रहा हूँ एक ऐसी वनस्पति के बारे में जिसको हम संस्कृत में कंटकारी, भटकैया, रेंगड़ी के नाम से जानते हैं। इसको गुजराती में भोया रेंगड़ी और मराठी में रेंगड़ी के नाम से जानते हैं और इसका वर्टिकल नाम सोलेनम वेथेकरम है। आप अपने क्षेत्र में इस वनस्पति को किस नाम से और किस औषधीय रूप से इसका प्रयोग करते हैं, आप हमें कमेंट बॉक्स में जाके बता सकते हैं। तो ये औषधि भारतवर्ष के सभी प्रदेशों में पाई जा सकती है और ये बहुवर्षीय वनस्पति होती है। साल के बारह मास आपको हरी भरी देखी जा सकती है। तो ये वनस्पति जो है रिताली या जो रोड के अगल बगल जो ज़मीनें खाली पड़ी हैं उनमें ये ज़्यादा देखी जा सकती है। तो इस वनस्पति को पहचानना बहुत ही आसान है। इसके सभी अंगों पर पीले पीले कांटे उल्टे नोक लिए होते हैं और इसके पत्ते कांटे उक्त खंडीय भाग में और इसके पत्ते कटे हुए खुदरे होते हैं। इसके पुष्प बैंगनी रंग के या पीले रंग के होते हैं और कहीं कहीं इसके जो फूल हैं सफ़ेद रंग के भी देखे जा सकते हैं। इसके फल गोल चिकने और सफ़ेद धारिये वाले होते हैं। ये पकने पर एकदम पीले हो जाते हैं और इसके अंदर जो बीज है मिर्ची की तरह छोटे-छोटे बहुत सारे निकलते हैं। तो ये जो रेंगड़ी है इसकी भी कई प्रजातियां पाई जाती हैं। जो आप देख रहे हैं ये छोटी रेंगड़ी या छोटी कंटकारी के नाम से जानते हैं। इसमें एक दूसरी इसकी प्रजाति होती है सफ़ेद रंग की, जिसको लोग भटकटैया के नाम से भी जानते हैं। और इसके एक बड़ी कंटकारी भी होती है जिसमें फल पीले रंग के बड़े रंग का आता है और उसके पत्ते भी बड़े-बड़े होते हैं। तो आप जो वनस्पति देख रहे हैं ये छोटी कंटकारी है। तो इसका स्वाद तीख और कड़वा होता है और इसका औषधीय रूप से इसका पंचांग फल और बीज प्रयोग में लाए जाते हैं। यह वनस्पति मूत्रल, वात निसारक और कफ निसारक ज्वरघ्न के रूप में इसका प्रयोग किया जाता है। इसका पंचांग का प्रयोग आपकी श्वास की सूजन है, श्वास रोग है, आपका स्वर यंत्र की सूजन है, एलर्जिक है, श्वासनी शोथ है, हृदयघात, रक्तदाब नियंत्रण के लिए इसका क्वाथ सुजाक प्रमेह गर्भधारण में लाभकारी है। इसका फल रस कंठदोष और अध्यामन अश्मरी विबंध आदि में इसका प्रयोग किया जाता है। और इसी के साथ इसकी जड़ का जो क्वाथ है, पेशाब की रुक रुक के आना, पेशाब की जलन या अश्मरी जलोदर जैसे रोगों में भी लाभकारी होता है।
पथरी होने पर आप इसकी जड़ का चूर्ण या अवक्षार या वृत्ति, इसकी बड़ी जो प्रजाति के कंटकारी होती है, उसकी जड़ का चूर्ण या क्षार मीठे दही के साथ आप खिलाते हैं तो आपको लाभ होता है। बुखार या कास में इसकी जड़ का तथा गिलोय का क्वाथ बनाकर आप पिलाते हैं तो आपको काफ़ी लाभ होता है। शरीर में किसी भी प्रकार का दर्द होने पर या पेशाब की मात्रा कम होती है तो आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। आम बात में आप इसके पत्तों का रस काली मिर्च में मिलाकर पिलाने से लाभ होता है। पत्तों का आप लेप भी जोड़ों पर या जॉइंट पेन पर भी कर सकते हैं, उससे आपकी सूजन भी उतर जाती है। गले की सूजन से इसके फलों का स्वारस लाभकारी होता है। सुजाक में इसके पंचांग का क्वाथ बनाकर पीने से भी लाभ होता है। इस वनस्पति की प्रसिद्ध कफ को नाश करने के संबंध में बहुत अधिक प्रयोग में लाया जाता है। जब छाती में कफ भरा हुआ रहता है और इसके पंचांग का काढ़ा देने से वो निकल जाता है। इसके फलों के काढ़े में दो माशा शुद्ध की हुई हींग और उतनी ही मात्रा में आप सेंधा नमक डालकर पिला दें तो आपका भयंकर से भयंकर दमा भी ठीक हो जाता है। यूनानी मतानुसार ये दूसरे दर्जे की खुश और गर्म औषधि मानी जाती है। इसके फल वही गुण रखते हैं, इसकी जड़ में भी यही गुण होते हैं। ये सुजाक, कोढ़, कब्ज और मसाने की पथरी को दूर करती है, पेशाब को भी ये साफ करती है, मंदाग्नि पित्त विकार को ये नष्ट करती है। ये औषधि बड़ी ही प्रभावशाली होती है। इसका तरीका यह है कि आप इसके जो फल हैं उसको आप ले लें और इसके बीज निकाल दें और उस बीजों में आप सेंधा नमक डालकर उसको आप एक मटका ले लें मिट्टी का और उसमें आप औटाएं। औटाने के बाद आप इसको धूप में सुखा लें। इस प्रकार आप इसको सात दिन रोज़ाना रात को आप मटके में भिगोकर रख दें और दिन में आप इसको सुखाएं। इसके पश्चात आप इन बीजों को घी में तलकर खाने से आपके पेट का दर्द और मंद अग्नि, पित्त के विकार नष्ट हो जाते हैं। इसी में एक सफ़ेद रंग की कंटकारी आती है। आप उसके ताज़ी जड़ को दूध में पीसकर मासिक धर्म के चौथे दिन आप पिलाने से गर्भ धारण होता है और वातजन्य अर्श में इस पंचांग का क्वाथ पिलाने से दस्त साफ आता है और आपका अपान का निसारण होता है और आपकी प्यास में आप इस की जड़ का बना हुआ क्वाथ पिलाने से आपकी प्यास भी शांत होती है। कास में आप इसके पंचांग का क्वाथ और इसके जो गूदे को पकाकर आप इसमें आंवला मिलाकर खिलाने से आपके सभी प्रकार की जो खांसी है वो नष्ट होती है। श्वास रोग में आप इसकी जड़ का चूर्ण एक तोला और हींग आधा तोला दोनों को आप बारीक पीस लें और इसका चूर्ण कर लें। इसमें थोड़ा सा शहद मिलाकर आप चाटते हैं तो आपकी भयंकर से भयंकर श्वास की जो समस्या है वो तीन दिन में ही नष्ट हो जाती है।
पेशाब के दोष दूर करने के लिए आप इसके पंचांग का रस सोलह तोला और शहद में मिलाकर आप पिलाने से सभी प्रकार के मूत्र दोष दूर होते हैं। इंद्रलुप्त या बालों का गिर जाना, गंजापन होने पर आप इसके पंचांग को ले लें और इसका रस निकाल लें। इसमें शहद मिलाकर इसका लेप करें और इसके सूखने के बाद आप हरहर की जो दाल का है पेस्ट बनाकर तीन से चार घंटे तक सूखने दें और सूखने के बाद आप ठंडे जल से इसको धो दें। ऐसा आप दिन और रात में करीब दो बार प्रतिदिन करें तो कुछ ही दिनों में आपके बाल पुनः उग आते हैं। बच्चों को लंबे समय तक खांसी बनी रहती है और उनको नहीं जाती है और आप बहुत सारा इलाज करा चुके हैं, फिर भी उनको कुछ फ़ायदा नहीं होता है, तो आप इनके जो फूल हैं उनको आप तोड़ लें और उसको सुखाकर बारीक पाउडर कर लें। आप इसको शहद के साथ चटवाते हैं सुबह, दोपहर, शाम तीन टाइम, तो आप देखेंगे तीन दिन में ही आपकी पुरानी से पुरानी जो बच्चे की खांसी है वो ठीक हो जाती है। छीड़ कास, छीड़ ज्वर, जुकाम में आप कंटकारी की ताज़ी जड़ निकाल लें और एक तोले की मात्रा में आप ले लें। इसमें एक तोला सोंठ और एक तोला ताज़ी गिलोय आप कूट कर रात को 400 ग्राम पानी में भिगो के रख दें और इसको सुबह आप इसको उबालें। जो उबलते उबलते आधा या एक चौथाई रह जाए, आप इसको छान कर एक बोतल में भर के रख लें और दो तोला इसमें शहद मिलाकर इसको प्रतिदिन आप दिन में तीन बार सुबह, दोपहर और शाम आप इसका प्रयोग करते हैं। इस बोतल को हिलाकर करीब 30 ग्राम की मात्रा में आप, तो आप देखेंगे कि आपकी जो पुरानी से पुरानी कांस है, जुकाम है, श्वास की दिक्कत है, वो दूर हो जाती है। यदि नेफ्रोटाइटिस हो गया है तो आप इस क्वाथ में जो एक तोला पुनर्नवा मिलाकर सेवन करने से आपको अत्यंत लाभ होता है। इस कटारी के स्वारस में मट्ठा मिलाकर कपड़े से छानकर पीने से पेशाब की रुकावट फौरन मिट जाती है। इसके फलों के रस में आप ललाट पर लेप करने से आपके मस्तक शूल या सिर दर्द दूर होता है। इसके फलों के बीज निकालकर उसको आप पीसकर और काम इंद्रियों पर मालिश करें और ऊपर से अरंडी का पत्ता आप बांध दें। इससे आपकी काम इंद्रियों की जो शिथिलता है या नपुंसकता है वो मिटती है। इसके बीजों को आग पर डाल दें और जो धुआँ उठेगा उसको आप मुख में ले लें। अगर आपके दांतों में कीड़े लगे हैं तो वो कीड़े निकलकर मर जाते हैं और दांतों का दर्द तुरंत बंद होता है। कटेरी की जड़, अनार की जड़ और कपूर या फिटकरी, इन चारों चीज़ों को आप बराबर मात्रा में ले लें और इसको आप पेस्ट बना लें और स्तनों पर लेप करें तो कुछ दिन यह लगातार करते हैं तो आपके स्तन कठोर हो जाते हैं। और इसका रस नाभि पर टपकाने से हिस्टेरिया की बेहोशी भी चली जाती है। तो इस प्रकार आप इस कंटकारी का प्रयोग कर सकते हैं।
तो आप इस प्रकार इसका प्रयोग कर सकते हैं। इसी प्रकार आप इस कंटकारी के पत्ते, धतूरे के पत्ते, आक, मदार और अपमार्ग, इन चारों चीज़ों के पत्ते ले लें और इसमें इसी बराबर की मात्रा में आप इसमें काला नमक और फिटकरी, ये छह चीज़ें ले लें बराबर बराबर और छह चीज़ों को आप एक कढ़ाई में रख लें और उस कढ़ाई में आप इनको बारीक करके रखना है। उस रख कर और उस कढ़ाई के नीचे आप हल्के से आग जला दें, ऊपर से इसको बंद कर दें और धीरे आग पे इसको जलाएँ। जब ये काफ़ी तीन से चार घंटे लगते हैं इसको बनने में, जब ये जल के बिल्कुल राख हो जाए तब आप इसको छान कर और पीस कर रख लें और इसकी एक ग्राम की मात्रा में आप दमा, निमोनिया, सांस संबंधी बीमारियाँ या सूखी खांसी, बलगमी खांसी या कुकर खांसी, किसी भी प्रकार की श्वास प्रॉब्लम क्यों ना हो, आप इसका एक से डेढ़ ग्राम की मात्रा में गुनगुने पानी के साथ आप सेवन करवाते हैं सुबह दोपहर शाम, तो आपको बहुत लाभ होता है। और आपको जब ये औषधि सेवन करवाएँ तब आप इस औषधि को देने के एक घंटे के बाद तक आपको पानी या कोई भी चीज़ आपको सेवन नहीं करनी है। खटाई मिठाई और चावल का इसमें सख्त परहेज रहता है, तो आपको ये हंड्रेड परसेंट औषधि आपको चमत्कारीय फ़ायदा दिखलाती है। उसी प्रकार आप इस जो कंटकारी है इसके पंचांग को ले लें, इस मतलब कि इसकी फूल, तना, पत्ती, जड़ सभी कुछ ले लें, इसको किसी हथियार से काट कर उसको सुखा लें और सुखाने के बाद इसमें आग दे दें। और जब इसकी राख हो जाए तब इस राख को आप इसके जितनी राख है उसका छः गुना पानी ले लें और उसको रात भर भिगो कर रख दें। और वो जब रात भर भिगो रहा है तब बिगर हिलाए इसको सुबह को आप करीब छान लें, सात बार छानें जब तक ये बिल्कुल साफ़ पानी ना आ जाए। जब बिल्कुल साफ़ पानी आ जाए तब आप उस पानी को निकाल लें और जो नीचे बचा हुआ जो वेस्टेज भाग है उसको फेंक दें। और जो हमारा जो पानी है उसमें से ही हमें नमक या क्षार प्राप्त होगा। उस पानी को हम या तो सूर्यतापी द्वारा बना सकते हैं या अग्नि पे बना सकते हैं। अगर आप सूरज के सूर्यतापी क्षार बनाना चाहते हैं तो उस पानी को आप छोटे-छोटे बर्तनों में भरकर और सूरज की तेज़ धूप में छत पे रख दें तो आप देखेंगे जो पानी पानी है वो उड़ जाएगा, उसमें से आपको क्षार प्राप्त होगा। अगर आप चूल्हे पे बनाना चाहते हैं तो किसी कढ़ाई में, बड़े बर्तन में उस पानी को आप धीमी आंच पर उबालें और उबलते उबलते पानी शेष जो है वो उड़ जाएगा और आपको नमक शेष बचेगा, जिसको हम कंटकारी या आप कटेरी का क्षार बोलते हैं। और इसको श्वास, खांस या बुखार में इसकी 500 सौ तक की मात्रा में आप शहद या मलाई के साथ इसका सेवन कर सकते हैं। तो इसका मैं बनाकर अपने क्लिनिक पर रखता हूँ। इस प्रकार आप देख लें, ये क्षार कंटकारी का इस प्रकार दिखता है। तो आप इसका भी क्षार का भी प्रयोग कर सकते हैं। तो इस कंटकारी के बहुत सारे फ़ायदे हैं और कुछ आप इस कंटकारी का प्रयोग किसी विशेष बीमारी में करते हैं तो आप हमें बता सकते हैं। अगर आप किसी विशेष बीमारी में करना चाहते हैं तो किसी वैद्य अनुसार आप इसका सेवन कर सकते हैं। वैसे तो इसका कोई साइड इफ़ेक्ट अभी तक नहीं देखा गया है, तो ये कंटकारी का आप सेवन निसंकोच कर सकते हैं। तो हम कल फिर मिलेंगे एक नई ऐसी औषधीय जानकारी के साथ। तब तक के लिए आप स्वस्थ रहें और मस्त रहें।